इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं IRCTC के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स जस्ट अभी पब्लिश कर दिए हैं और डिविडेंड की कोई भी अनाउंसमेंट हमें देखने को फिलहाल नहीं मिल रही। तो सारे फिगर लैख में इन करोड़ में बात करेंगे। क्वार्टर थ्री की अर्निंग से टू के then दिसंबर बाईस का डेटा थर्ड रो में, जो पिछले साल की कंपनी की क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स है। तो टोटल इनकम की बात करें तो ईयरली बेसिस पे 948 करोड़ से 1163 करोड़ पे आ गई और क्वार्टरली 1042 से 1163 पे। तो Q on Q plus Y on Y दोनों ही जगह काफ़ी अच्छा जंप है इस बार इनकम बट अगर मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो मार्केट का जो एस्टिमेशन था वो 1069 करोड़ के अप्रॉक्स था, जो कि पूरी तरह से हमें बीट होता हुआ देखने को इस बार मिल रहा है। Then discuss करते हैं टोटल एक्सपेंसेस यानी कि खर्चे कितने रहे। तो 607 से 742 पे आ गए ईयरली और 647 से 742 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से इनकम बढ़ी तो कंपनी के खर्चे भी क्वार्टर प्लस ईयरली बेसिस पे बढ़ गए। Then discuss करते हैं कंपनी को प्रॉफिट कितना हुआ। बट अगर आप देखेंगे तो एक्सेप्शनल आइटम में 14 करोड़ का एक फंड यहाँ पे एडजस्ट किया गया है, तो प्रॉफिट कंपनी के थोड़े कम हो गए। Then discuss करते हैं आफ्टर टैक्स एडजस्टमेंट और कंपनी के जो एक्सेप्शनल आइटम है उसकी एडजस्टमेंट के बाद जो कंपनी को प्रॉफिट हुआ इस बार वो 299 करोड़ के अप्रॉक्स था, जो कि दिसंबर 22 में 255 करोड़ का था और क्वार्टर टू में 294 का। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर नॉमिनल से प्रॉफिट बढ़े और ईयरली बेसिस पे भी ग्रोथ हमें देखने को इस बार मिल रही है। अगर मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो मार्केट का जो एस्टिमेट था दोस्तों वो 302 करोड़ के अप्रॉक्स था, जो कि प्रॉफिट इस बार सिर्फ और सिर्फ 299 करोड़ पे आ गए। तो 4-5 करोड़ से मार्केट की जो एक्सपेक्टेशंस थी वो हमें पूरी होती हुई देखने को नहीं मिल रही है प्रॉफिट में। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में प्रॉफिट दोनों जगह बढ़े तो 3.19 से ईपीएस 3.75 पे आ गया, क्वार्टरली 3.68 से 3.75 पे। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे IRCTC के नंबर। तो आपके पास इस कंपनी के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।